केंद्रीय गृह मंत्रालय ने उर्दू भाषा पढ़ने लिखने वाले युवाओं को बहुत बड़ा तोहफा दिया है। अगर आप उर्दू भाषी हैं और सरकारी नौकरी करने की चाह रखते हैं तो यह खबर आपके लिए है। दरअसल गृह मंत्रालय ने फैसला किया है कि सीआरपीएफ, बीएसएफ और सीआईएसएफ जैसे पुलिस बलों में कांस्टेबल की भर्ती के लिए होने वाली परीक्षा एसएससी जीडी अब उर्दू सहित तेरह क्षेत्रीय भाषाओं में करवाई जाएगी। अमर उजाला की ओर से प्रकाशित खबर के अनुसार यह परीक्षा 20 फरवरी से 12 मार्च के बीच आयोजित होगी। गृह मंत्रालय के आधिकारिक बयान में कहा गया है कि देश के 128 शहरों में कुल 48 लाख अभ्यर्थी ये परीक्षा देंगे। परीक्षा उर्दू के अलावा असमिया, बंगाली, गुजराती, मराठी, मलयालम, कन्नड़, तमिल, तेलुगु, उड़िया, पंजाबी, मणिपुरी और कोंकणी में भी आयोजित होगी। इससे पहले कांस्टेबल जीडी भर्ती की परीक्षा सिर्फ हिंदी और अंग्रेजी में आयोजित होती थी। बात करें उर्दू की तो यह भारत की सातवीं सबसे ज़्यादा बोली जाने वाली भाषा है। 2019 के आंकड़ों के अनुसार भारत में 8 करोड़ से ज़्यादा लोग उर्दू बोलते हैं। बिहार और उत्तर प्रदेश में इस परीक्षा के लिए विशेष इंतजाम किए गए हैं। उत्तर प्रदेश में जहां उनहत्तर केंद्रों पर यह परीक्षा आयोजित होगी, वहीं बिहार में 28 केंद्रों पर परीक्षा का आयोजन होगा। दोनों राज्यों के कुल पंद्रह लाख बीस हजार तिरसठ अभ्यर्थी इस परीक्षा में हिस्सा लेंगे। गृह मंत्रालय ने 1 जनवरी 2024 से हिंदी और अंग्रेजी के अलावा तेरह क्षेत्रीय भाषाओं में सीएपीएफ में भर्ती के लिए कांस्टेबल परीक्षा आयोजित करने का निर्णय लिया था। एक बयान के अनुसार यह निर्णय केंद्रीय सशस्त्र पुलिस बलों में स्थानीय युवाओं की भागीदारी बढ़ाने और क्षेत्रीय भाषाओं को बढ़ावा देने के लिए गृह मंत्री की पहल पर लिया गया है। गृह मंत्रालय और कर्मचारी चयन आयोग ने हिंदी और अंग्रेजी के अलावा तेरह क्षेत्रीय भाषाओं में परीक्षा आयोजित करने की सुविधा के लिए एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं। एसएससी ने समझौते के बाद ही इस संबंध में अधिसूचना जारी की है। गृह मंत्रालय का कहना है कि यह कदम ज़्यादा से ज़्यादा युवाओं को अपनी मातृभाषा या क्षेत्रीय भाषा में परीक्षा में भाग लेने के लिए प्रोत्साहित करेगा और उनकी चयन संभावनाओं में भी सुधार होगा। भारत में उर्दू भाषा के संरक्षण और विकास के लिए काम कर रहे संगठन उर्दू डेवलपमेंट ऑर्गेनाइजेशन ने सरकार के इस फैसले का स्वागत किया है। संगठन का कहना है कि इस फैसले के बाद लोगों को समझ आ गया है कि क्षेत्रीय भाषाओं में और उर्दू में कोई फ़र्क नहीं है। मेरी तरफ से फिलहाल इतना ही। आप जुड़े रहिए वतन समाचार के साथ। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन दबाइए ताकि हमारी सारी खबरें सबसे पहले आप तक पहुंचें।